चैनल्स में आपका स्वागत है। इस चैनल पर हम आपको नवीनतम और रोचक विषयों पर वीडियोस प्रदान करेंगे। हमारे चैनल पर रोचक जानकारी, शिक्षा, मनोरंजन और अन्य विभिन्न विषयों पर वीडियो उपलब्ध हैं। आप हमें सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।
आज हम देखेंगे JavaScript टेम्पलेट स्ट्रिंग्स क्या होता है और इस्तेमाल कैसे किया जाता है।
JavaScript template strings, string templates, template strings, template शाब्दिक। प्यारे बच्चे के कई नाम हैं। बैकटिक्स सिंटैक्स टेम्पलेट स्ट्रिंग्स एक स्ट्रिंग को परिभाषित करने के लिए उद्धरण के बजाय बैकटिक्स का उपयोग करते हैं। उदाहरण
स्ट्रिंग्स के अंदर उद्धरण। टेम्पलेट स्ट्रिंग्स एक स्ट्रिंग के अंदर सिंगल और डबल कोट्स दोनों की अनुमति देती है। उदाहरण।
multiline strings, template strings multiline strings की अनुमति देती हैं। उदाहरण
प्रक्षेप। टेम्पलेट स्ट्रिंग वेरिएबल्स और अभिव्यक्तियों को स्ट्रिंग्स में प्रक्षेपित करने का एक आसान तरीका प्रदान करता है। विधि को स्ट्रिंग इंटरपोलेशन कहा जाता है। वाक्यविन्यास है।
चर प्रतिस्थापन। टेम्पलेट स्ट्रिंग्स स्ट्रिंग्स में वेरिएबल्स की अनुमति देते हैं। उदाहरण वास्तविक मूल्यों के साथ चर के स्वचालित प्रतिस्थापन को स्ट्रिंग इंटरपोलेशन कहा जाता है।
अभिव्यक्ति प्रतिस्थापन। टेम्पलेट स्ट्रिंग्स स्ट्रिंग्स में अभिव्यक्ति की अनुमति देते हैं। वास्तविक मानों के साथ अभिव्यक्तियों के स्वचालित प्रतिस्थापन को स्ट्रिंग इंटरपोलेशन कहा जाता है।
H T M L template. JavaScript template strings template strings में वेरिएबल्स की अनुमति देते हैं। Template strings.
आज हम देखेंगे जावास्क्रिप्ट नंबर क्या होते हैं और इस्तेमाल कैसे किया जाता है।
JavaScript number. JavaScript में केवल एक प्रकार की संख्या होती है। संख्याओं को दशमलव के साथ या उसके बिना भी लिखा जा सकता है। अतिरिक्त बड़ी या अतिरिक्त छोटी संख्याओं को वैज्ञानिक घातांक संकेतन के साथ लिखा जा सकता है।
जावास्क्रिप्ट नंबर हमेशा चौंसठ बिट फ्लोटिंग पॉइंट होते हैं। कई अन्य Programming भाषाओं के विपरीत जावास्क्रिप्ट विभिन्न प्रकार की संख्याओं को परिभाषित नहीं करता है, जैसे पूर्णांक, लघु, दीर्घ, फ्लोटिंग पॉइंट आदि। अंतर्राष्ट्रीय I triple E सात सौ चौवन मानक का पालन करते हुए जावास्क्रिप्ट नंबरों को हमेशा डबल प्रिसीजन फ्लोटिंग पॉइंट नंबरों के रूप में संग्रहित किया जाता है।
यह प्रारूप संख्याओं को चौंसठ बिट्स में संग्रहित करता है, जहां संख्या अंश बिट शून्य से इक्यावन में संग्रहित होती है, घातांक बिट्स बावन से बासठ में और साइन इन बिट तिरसठ में संग्रहित होता है।
पूर्णांक परिशुद्धता। पूर्णांक बिना किसी अवधि या घातांक संकेतन वाली संख्याएं पंद्रह अंकों तक सटीक होती हैं। दशमलव की अधिकतम संख्या सत्रह है। उदाहरण,
फ्लोटिंग परिशुद्धता। फ्लोटिंग पॉइंट अंकगणित हमेशा सौ परसेंट सटीक नहीं होता है। उपरोक्त समस्या को हल करने के लिए यह गुणा और भाग करने में मदद करता है।
संख्याएं और स्ट्रिंग्स जोड़ना। चेतावनी, जावास्क्रिप्ट जोड़ और संयोजन दोनों के लिए प्लस ऑपरेटर का उपयोग करता है। नंबर जोड़े जाते हैं, तार जुड़े हुए हैं। जावास्क्रिप्ट दुभाषिया बाएं से दाएं काम करता है। पहले दस प्लस बीस जोड़ा जाता है क्योंकि x और y दोनों संख्याएं हैं। फिर तीस प्लस तीस इंच को संयोजित किया जाता है क्योंकि z एक स्ट्रिंग है।
यदि आप दो संख्याएं जोड़ते हैं तो परिणाम एक संख्या होगी। यदि आप एक संख्या और एक स्ट्रिंग जोड़ते हैं तो परिणाम एक स्ट्रिंग संयोजन होगा। यदि आप दो स्ट्रिंग जोड़ते हैं तो परिणाम एक स्ट्रिंग संयोजन होगा। यदि आप एक स्ट्रिंग और एक संख्या जोड़ते हैं तो परिणाम एक स्ट्रिंग संयोजन होगा। इस परिणाम के तीस होने की अपेक्षा करना एक सामान्य गलती है। इस परिणाम के एक शून्य दो शून्य तीन शून्य होने की अपेक्षा करना एक सामान्य गलती है।
संख्यात्मक स्ट्रिंग्स। जावास्क्रिप्ट स्ट्रिंग्स में संख्यात्मक सामग्री हो सकती है। जावास्क्रिप्ट सभी संख्यात्मक परिचालनों में स्ट्रिंग्स को संख्याओं में बदलने का प्रयास करेगा। अंतिम उदाहरण में जावास्क्रिप्ट स्ट्रिंग्स को संयोजित करने के लिए प्लस ऑपरेटर का उपयोग करता है।
उदाहरण, यह काम करेगा, यह काम करेगा, ये भी काम करेगा और यह काम करेगा, लेकिन यह काम नहीं करेगा।
नैन कोई संख्या नहीं। नैन एक जावास्क्रिप्ट आरक्षित शब्द है जो दर्शाता है कि कोई संख्या कानूनी संख्या नहीं है। गैर संख्यात्मक स्ट्रिंग के साथ अंकगणित करने का प्रयास करने पर नैन संख्या नहीं प्राप्त होगा।
उदाहरण, हालांकि यदि स्ट्रिंग संख्यात्मक है तो परिणाम एक संख्या होगी। आप यह पता लगाने के लिए वैश्विक जावास्क्रिप्ट फंक्शन isNaN का उपयोग कर सकते हैं कि कोई मान कोई संख्या नहीं है।
नैन से सावधान रहें। यदि आप गणितीय संक्रिया में नैन का उपयोग करते हैं तो परिणाम भी नैन होगा या परिणाम नैन पाँच जैसा संयोजन हो सकता है।
अनंत। यदि आप सबसे बड़ी संभावित संख्या के बाहर किसी संख्या की गणना करते हैं तो इन्फिनिटी या इन्फिनिटी वह मान है जो जावास्क्रिप्ट लौटाएगा।
उदाहरण शून्य शून्य से विभाजन भी अनंत उत्पन्न करता है। इन्फिनिटी एक संख्या है। इन्फिनिटी रिटर्न संख्या का प्रकार।
हेक्साडेसिमल। जावास्क्रिप्ट संख्यात्मक स्थिरांक को हेक्साडेसिमल के रूप में व्याख्या करता है यदि उनके पहले शून्य एक्स है। कभी भी अग्रणी शून्य जैसे शून्य सात वाली संख्या न लिखें। कुछ जावास्क्रिप्ट संस्करण संख्याओं को अष्टक के रूप में व्याख्या करते हैं यदि वे अग्रणी शून्य के साथ लिखे गए हों। डिफ़ॉल्ट रूप से जावास्क्रिप्ट संख्याओं को आधार दस दशमलव के रूप में प्रदर्शित करता है, लेकिन आप बेस दो से बेस छत्तीस तक संख्याओं को आउटपुट करने के लिए टूस्ट्रिंग विधि का उपयोग कर सकते हैं। हेक्साडेसिमल आधार सोलह है, दशमलव आधार दस है, ऑक्टल आधार आठ है, बाइनरी आधार दो है।
वस्तुओं के रूप में जावास्क्रिप्ट संख्याएं। आमतौर पर जावास्क्रिप्ट संख्याएं अक्षरशः से निर्मित आदिम मान होती हैं, लेकिन संख्याओं को नए कीवर्ड के साथ ऑब्जेक्ट के रूप में भी परिभाषित किया जा सकता है। संख्या ऑब्जेक्ट न बनाएं। नया कीवर्ड कोड को जटिल बनाता है और निष्पादन गति को धीमा कर देता है। संख्या वस्तुएं अप्रत्याशित परिणाम उत्पन्न कर सकती हैं।
उदाहरण, ऑपरेटर का उपयोग करते समय x और y बराबर हैं। ऑपरेटर का उपयोग करते समय x और y बराबर नहीं हैं। X Y सत्य या असत्य।